पंजाब विधान सबब का सेशन चल रहा है और इस बीच जीरो आवर में काफी सारे सवाल जो हैं वो उठाए गए हैं खास सोर पर बात की जाए तो आज कल का जिस तरह से देखा जा रहे हैं कि अवारा पशू से काफी हाथ से होते जा रहे हैं वहीं इसको लेकर के आंकडे भ हम लोग सडकों पर रहते हैं और चोटी सडकें बड़ी सडकें गाउं शेर हर जगा जहां भी हम लोग जाते हैं रोज हर रोज को इनको ऐसी गड़ना होती है कि अवारा पशूं के साथ अवारा गाए के साथ जा किसी जो उसको डठा बोलते हैं ठीक है ना जी बैल बोलते ह उसके साथ मौते होती हैं बहुत सारी हमारे पास भी आते हैं लोग के जी हमारा मुद्ध मुद्धा अठाईे यह आप पर望रका मेंभर चला ह passar गप एक्सीरेंट में हमारा कसूर क्या था मैं यह तो बता दू और काउस सेक्स भी लेती है सरकार ठीक है जी तो इसलिए हमारी जुम्मेवरी बनती है, मैंने बतार एक जुम्मेवर व्यक्ति, एक MLA होने की वज़ा से मैंने ये सवाल विदान सभा में आज उठाया है, कि जी पहली बात तो जो गाए है, उसको हम लोग मां बोलते हैं, तो मां तो किसी का कतल लीना करती, मां किसी की मौत का कारणी बन सकती, अगर गाए हमारी मां है तो गाए का रखर खाओ करना भी हमारे कनून के जुम्मेवरी बनती है, सरकारों के जुम्मेवरी बनती है, स्टेट गौवर्मेंट के जुम्मेवरी बनती है, कि इंदर सरकार के जुम्मेवरी बनती है, कि गाए को ऐसा कुरुत बाद दिया जाए जैसे नैशनल एनिमल जा नैशनल जानवर जो होते हैं कुछ भी ऐसा कुछ ना कुछ रखे कि उसका मानसदकार प्रापर हो और जिस व्यक्ति ने गाए रखी उसको पता हो कि गाए रखने का मतलब क्या है यह नहीं कि जब तक गाए दूद देती है मैं उसक सरकार को लिखती रूप में यह मांग करें और इस चीज को उठाए अरेज करें के केंदर सरकार इस मसले पे कानून को और सक्त करें और दूद पीने के वक्त उसकी जुमेवरी किसकी बनती है दूद पीने के बाद जब दूद देना बंद कर देती तो इसकी जुमेवरी बन सकते हैं क्योंकि देखा जाता है बहुत सारे लोग है जिन्हों ने घरों बे गाये रखे हुए बहुत सारे ऐसे लोग है जो उनको दिन में छोड़ देते हैं शाम को दूद्ध होने के वक्त उनको ले करके आते हैं अगर बीच में कोई बिमारी हो जाती है उनका टीका कर रहे है तो इसका रखाट तो मेंटेन किया जा सकता है यह एक इक चीज का रखाट मेंटेन हो सकता है जी तो इसको कर सकते हैं जब सरकार टेक्स ले रही है तो सरकार की जुम्मे वरी भी बनती है कि आम लोगों को इसका नुक्सान क्यूं हो ठीक है ना तो इसकी बिलकुल अकॉंटेबिल्टी सरकार की भी बनती है हम सब की बनती है कि आप मुझे नाबा की विदानसभा लोगों ने मुझे चुनकी यहा कर रहा है कि गव माता बहुत हमारे लिए धार्मिक तोर पर बहुत हम रिस्पेक्टड है हम सतकार करते हैं लेकिन गव माता की रिस्पेक्ट जो है वो बरकरार रहनी चाहिए और गव माता किसी का कतलना हो से किसे टकरा के किसी की मौत ना हो तो गव माता की रखर खाओ गव मा दबाव डालेंगे क्योंकि आपके जो साथ के नेता हैं जाहिर तो पर वो सब इस से परिशान हैं तो वो भी आपके साथ होंगे तो क्या पंजाब सरकार की तरफ से आप भी दबाव डालेंगे मुख्यमंत्री पर कि वह एक लैटर जो है मुझे सीच का जखीन है क्योंकि जब हम लोग सरक पे जा रहे होते हैं किसी की एकसीडेंट से मौत होई देख करके हमारे दिमाग में साथ कालोजिकली एक जो तस्वीर बनती है कि जहन में जो सपने आते हैं कि कहीं मेरे साथ ऐसा ना हो जाए ठीक है ना तो वो बड़ा अजीब सा महाल बन जाता है तो उससे कहीं ना कहीं मुक्ती डालने के लिए उससे मुक्त करने के लिए करून सक्त से सक्त बना बनाया जाए और देश में ये जो अवारा पश्यों से मौते हो रही है और जो मौते होती हैं उनका तो कोई कुसूर है नहीं जी ठीक है जी कुसूर किसका जिसने गाये छोड़ दिया जिसने बैल छोड़ दिया तो जो ये काम करते हैं उनके उपर भी निज़र रखी जाए और उनको भी कहिना के कनून में लिया जाए आज जिरो आवर में एक और सवाल उठा है रवायती खेती का पोस्ट की खेती का आप कितने कितिफाक रखते हैं उससे देखिए पराने बज़र के जब हमारे थे आज मेरे फादर साहब 90 साल के असपास हो चुकी हैं हॉस्पिटल में बहुत कम गए हैं तंदुरस्त हैं दवाईयां कम खाती हैं बुखार बहुत कम होता है तो कहीं पराने जमाने में दवाईयां नकली नहीं होती थी फसलें असली लिगली है तो इस चीज का यह जो पतानमदारण सावाँ ने बात किया मैं बिलक्तु सहमत हूं कि इसके ओपर विचार करना चाहिए और विचार करके यह तो बात कन्फर्म है कि पोस्त के साथ किसी की मौत वाज चीज में पढ़ने से तब बहतर है कि जिस चीज़ से जंदकी बसती है वो चीज के बारे में जरूर विचार करना चाहिए अबसे विधायक देवमांजिरों ने सीज़े तोर पर आज एक तो जो अवारा पशू है उनका मुद्दा उठाया है साथ ही साथ इनोंने इनके जो साथ ही विधायक है उनके तरफ से मुद्दा उठाया गया था पोस्त की खेती के उसका भी समर्थन किया है वीडियो जूनलेस जसे ही साथ खबरे अभी तक के लिए चेटीगर से हर सिर्ण